भाकपा माले नेता राजेश सिन्हा ने पूर्णानगर में सोमवार को संगठन विस्तार को लेकर ग्रामीणों के साथ एक बैठक की। मौके पर ग्रामीणों ने श्री सिन्हा को अपनी समस्याओं से अवगत करवाया। समस्या सुनने के बाद श्री सिन्हा ने कहा कि इन गांवों में कई तरह की समस्याएं हैं, लेकिन राज्य में अब तक जितनी भी सरकारें बनी हैं, सभी ने इन समस्याओं की अनदेखी की है। इन्होंने कहा कि औद्योगिक क्षेत्र से सटे इस गांव के सुरक्षा को ध्यान में रखकर सरकार को चाहिए कि फैक्ट्री के प्रदूषण पर रोक लगाए। प्रदूषण से यहाँ के खेत, तालाब, कुएं, पेयजल आदि बर्बाद होते जा रहे हैं। इस पर वर्तमान सरकार का भी कोई ध्यान नहीं है। उन्होंने कहा कि ग्रामीण सिर्फ वोट देने के लिए नहीं है, इनके हक अधिकार की लड़ाई लड़ना भी जनप्रतिनिधियों का काम है। इन्होंने कहा कि माले आंदोलन के लिए जानी जाती है और ग्रामीणों के हक हकूक की लड़ाई निश्चित रूप से भाकपा माले लड़ेगी। बैठक में मुख्य रूप से पार्टी के उज्जवल साव, सोनू रवानी, मोहम्मद मजबूल, रंजित रवानी, सुरेश राम, मोहम्मद आजाद आदि दर्जनों लोग उपस्थित थे।
हम लोग पूर्णानगर में एक बैठक कर रहे हैं और श्री रामपुर के अलावे यहाँ के आसपास जो बस्ती हैं लगभग आठ दस जो भी हैं, सभी जगह पे एक संगठन तैयार होगा माले का। साथ साथ में यहाँ जो जन समस्या है, जैसे प्रदूषण का बड़ा समस्या है, लोग कहते हैं कि खेत बर्बाद हो गया, जानवर बर्बाद हो गया, यहाँ का स्कूल जो है छोटा छोटा वो बर्बाद हो गया, मतलब कि स्थिति पानी पेयजल की इतनी समस्या है हर एक क्षेत्र में बड़ा समस्या। और सबसे बड़ा समस्या है कि यहाँ पे फैक्ट्री है और यहाँ के लोग को रोजगार नहीं मिलता है। आप अगर यहाँ के लोग को जाएंगे रोजगार देने के लिए तो उसको धनबाद का किसी तरह से फॉल्स वॉल्स दिखाना पड़ेगा कि आधार कार्ड कहीं और होता है। तो ये जो सिस्टम है, इस सिस्टम को खत्म करने के लिए जो भी जनप्रतिनिधि हैं, चाहे वो सत्ता में हो चाहे सत्ता में नहीं हो, वो सारे लोग इस पर मिल जाएं तो मैं समझता हूं Giridih में सत्तर प्रतिशत बेरोजगारी दूर किया जा सकता है, बिना कोई लड़ाई का, बिना कोई झगड़ा का। ना किसी भी फैक्ट्री से हमारा कोई दुश्मनी है, ना किसी फैक्ट्री से हमारा प्यार है। हम कहते हैं कि जब Giridih के लोग धुआं खाएंगे आपका, Giridih के लोग प्रदूषण को खाएंगे, तो Giridih में रोजगार क्यों नहीं मिलेगा? क्योंकि आप देख लीजिए, उड़ीसा देख लीजिए, बंगाल देख लीजिए, हर एक क्षेत्र में जाइए, लोकल को एक इज्जत मिलता है, लोकल को एक आधार मिलता है। लेकिन Giridih ही एक ऐसा क्षेत्र है जहां पे जितने प्रतिनिधि हुए, जैसे जैसे प्रतिनिधि हुए शांत हो गए। शांत नहीं होना है, बल्कि जो भी यहाँ के जनता है, जो भी यहाँ पे बेरोजगारी है, उन बेरोजगारी के बारे में सोचना, चूंकि यही लोग आपको वोट किए हैं। निश्चित तौर पर भाकपा माले यहाँ पे जन अदालत लगाएगी और उस जन अदालत में हम चाहेंगे कि आसपास एरिया से धुआंधार एकदम भीड़ आए और अपनी अपनी समस्याओं को बताए कि कौन आपका जमीन लूट कर ले गया है, कौन आपको बरगला के ले गया है, कौन जबरदस्ती कर रहा है। उन तमाम लोगों को भी चिन्हित करके हम लोग अपने तरीके से उसको देखेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद।
आज हमारे भाकपा माले के टीम ने जो काम कर रहा है वो गरीब के लिए काम कर रहा है। यहाँ का मजदूर बहुत दुखी थे, काम भी नहीं मिलता और बहुत चापा जैसे नल टूटा हुआ है जो उसमें पानी पीने के लिए बहुत मोहताज आदमी है। हम भी कोई विधायक से बोलते हैं, मुखिया से बोलते हैं, इसका मतलब पानी के ऊपर कोई ध्यान नहीं देता है। इसलिए गरीब का सेवा करने वाला एक यही माली पार्टी है। धन्यवाद।
आज गांधी श्रीरामपुर के कई साथी लोग हम लोग आज पूर्णानगर आए हैं और इसमें बहुत अहम बैठक हुई और हम लोग आज निर्णय लिए हैं कि सभी लोकल गांव है जहां पर हम लोग अपने भाकपा माले का संगठन बनाना है और अपना पार्टी को मजबूत करना है। बहुत बहुत धन्यवाद।